रहनी चाहिए लेकिन दुर्भागे से आजादी के बाद एक लंबा कालखन ब्यतीत हुआ जिसमें खेती को जितना प्रधान देना चाहिए गाओं को जितना प्रधान देना चाहिए उसमें कुछ कोताई बढ़ती गई और उसी का परणाम है कि आज गाओं और सहर के बीच खे असंतुलन दिखाई देता है यह असंतुलन कभी-कभी पलायन का कारण भी बनता है कभी-कभी आक्रोस का भी करण बनता है हम सब इस बात को भली बात ही जानते हैं कि हमारे आजादी के बाद पहले उप्रधान मंत्री हुए सरदार पड़िल साब गुजरात के ही थे सरदार पठेल साब ने कहा था क्रसी ही हमारी संस्क्रती है जब उन्होंने ये बात कही क्रसी ही हमारी संस्क्रती है तो उनके इस वाक्य का अवलंबन तत्कालीन भारत सरकार और राज्य सरकारें करती तो मैं समझता हूँ आज हमें इतनी exercise करने की और इतना असंतुलन हम लोगों को देखने को नहीं मिलता किरसी के छेतर में ही हमारे प्रधान मंद्री लाल बादूर सास्त्री जी की चिंता रही और उन्होंने स्वयम खेती में अपना पसीना बहा कर सारे देश को पेड़ना देने का काम किया और उन्होंने कहा था कि जए जबान और जए किसान इस नारे का भी कुछ हद तक फायदा हुआ लेकिं हम सब इस बात को जानते हैं जैसे जैसे वक्त बदलता है वैसे वैसे हम को भी अपने आयाम को बदलने की आवश्चता है जब अटल वियारी वाजपेई जी इस देश के प्रधान मंत्री बने तो उन्होंने यह माना कि क्रसी हमारे लिए आवश्चत है और सुरक्षा भी हमारे लिए आवश्चत है लेकिन सुरक्षा को मजबूत बनाना है तो हमें आदुनिक विज्ञान की तरफ बढ़ना पड़ेगा और क्रसी को अगर हमें आगे बढ़ना है तो क्रसी को भी नई तकनीक से चोड़ना होगा और इसलिए अड़ल व्यारी वाजपेई जी ने जय जवान जय किसान के साथ जय विज्ञान को भी चोड़ा और आप सब ने देखा कि इस वार जब हमारे प्रधान मंत्री मानी नरेंद्र मोधी जी ने लाल किले की प्राचिर से अपना उद्वोधन दिया तो नरेंद्र भाई मोधी जी ने इस नारे को और आगे बढ़ाया और मोधी जी ने कहा कि जय जवान जय किसान जय विज्ञान और जय अनसंदान जब तक अनुसंदान पर हम पूरा ध्यान नहीं देंगे और हमारी अधिक्तम कोसिस अनुसंदान के लिए नहीं रहेगी तब तक हम अपने उद्देश को प्राप्त करने में सफल होंगे तो मैं इस अफसर पर किसान भाईयों को यह अनरोद करना चाहता हूं कि हमारे अगरिकल्चर साइंटिस्ट इस दिसा में बहुत तेजी के साथ काम कर रहे हैं केंदर सरकार और राज्य सरकार और हमारे क्रिसी विश्विद्याले क्रिसी विग्यान केंदर इस दिसा में अगणी भूमिका का निर्भा कर रहे हैं आप सब उनके साथ कदम से कदम मिलाएं, कंदे से कंधा मिलाएं, गुजरात को भी आगे बढ़ाएं और भारत को भी फाइब विलियन डॉलर की एकनोमी बनाने का जो नरेंद्र मोदी जी का संकल्प है, उस संकल्प को पूरा करने में अपना बढ़शड़ कर योगदान दें आज हम इस बात को भली बात ही जानते हैं, कि हमारे क्रसी वेग्यानेकों के अनुसंधान और हमारे किसानों का परिस्रम, ये जब दौनों मिले तो निश्यत रूप से हम खाद्यान के छेतर में आत्म निरबर हो गएं, बागवानी के छेतर में भी हमारा योगदान भढ़त जा रहा है, और 187 मिलियन टन हमारा दूद का भी उत्पादन हो रहा है, दुगद उत्पादन के दृष्टी से, देरी उत्दोग के दृष्टी से, गुजरात पूरे देश को पेढ़ना देने वाला राज है, और आज भी इस संभिलन में, बड़ी संख्या में, इस शेतर म काम करने वाले किसान और भाई और बेहन यहां पर मौजूद हैं, एक समय था जब हमारी आवशक्ता उत्पादन की थी, और इसलिए हमारी नीतियां और हमारा ध्यान हमेशा उत्पादन पर केंद्रित रहा, लेकिन आज की आवशक्ता है, कि हम अपने विचार को बदलें, और हमारी कोसे से होनी चाहिए, कि उत्पादन के बजाए हम किसान की आई केंद्रित विचार करें, क्यो nhất हमारे पर्दान मंतरी नरेंडर मौदी जी ने कहा है, कि पांच वरसों में किसान की आमधनी दोगनी होनी चाहिए, तो किसान की आमधनी आज कितनी है, या 2022 तक दोग शक्ता है और इसलिए हम यह आमदनी दोगुनी कैसे कर सकते हैं इस पर राज सरकार को भी सेकारिता विवाग को भी और क्रिसी मंतराले को किसानों के साथ बैठ कर विचार करने की जरूरत है मैं जहां तक समझता हूँ कि फसलों का अपना योगदान और फसलों का अपना मैं तो है लेकिन किसान के आमदनी बढ़ाने की दरश्टी से हमारी लगातार ये कोशिस होनी चाहिए कि हम पसू पालन पर ध्यान केंदरित करें दुख दूत पादन पर ध्यान केंदरित करें मद गती से इस लक्ष को प्राप्त करने में निश्य दूरूप से हम सफल होंगे केंदर सरकार ने भी इस दिसा में योजनाओं का सरजन किया है और उनका क्रियानबन भी गुजरात में और पूरे देश में हो रहा है प्रधान मंतरी जी ने सीधी आर्थिक मदद किसान को हो इसके लिए MSP को डेड़ गोना किया प्रधान मंतरी जी ने पहले बार इस बात को चर्थार्थ करने की कोसिस अपनी योजना के माध्यम से की कि किसान को भी सम्मान दिया जाना चाहिए जब प्रधान मंत्री जी ने PM किसान सम्मान निदी के गोशना की तो उसका और कोई सुरूब भी हो सकता था उस योजना का और कोई नाम भी हो सकता था लेकिन प्रधान मंत्री जी ने उसको किसान के सम्मान के साथ जोड़ा इसके माइन यह है कि सवाल पैसे का नहीं है सवाल रासी का नहीं है सवाल इस बात का है कि अगर केंडरो राज्य सरकार के मन में अन्य दाता का सम्मान है तो अन्य दाता को आगे बढ़ने से कोई भी तागत रोक नहीं सकती और इसलिए उन्होंने किसान सम्मान निधी को तै किया और आज डीबीटी के माध्यम से देश के करोडों किसानों तक यह योजना पहुँच रही है और किसानों को लाब मिल रहा है प्रधान मंतरी किसान मांधन योजना किसान जब 60 वर्स का हो जाए और खेती के योग न रहे तो उसको सामाजिक सुरक्षा मिलनी चाहिए इसलिए प्रतिमा 3000 रुप्या मासिक पैंसन उसे मिले यह भी सुरिशित करने का काम प्रधान मंतरी जी ने किया है खेती पर प्रधान मंतरी जी का बहुत ध्यान है यहां सभी लोग बैठे हुए और मैं आपको बताना चाहता हूँ 2009 से 2014 के बीच में जब यूपिय की सरकार थी उस समय क्रसी मंतराले का बजट 87 अजार करोड रुप्या हुआ करता था आज नरेंदर मोदी जी की सरकार है तो 14 से 18 उनिस तक का जो बजट है वो एक लाग 64 अजार करोड रुप्या खेती के छेतर में हम खर्च करने वाले हैं यह सरकार की किसान खेती और गाओं और गरीबी उन्मूलन के प्रती जो प्रदिवदता है उसको प्रदर्सित करता है मुझे पूरा भरोसा है कि यह एगरी एसिया कांफरेंस का किसान भरपूर लाब लेंगे और विजय रूपानी जी के नित्रत्तों में खेती के छेतर में गुजरात और भी नए आयामा को प्राप्त करेगा और आने वाले कल में नरेंदर मोदी जी जो दारा जो निर्धारित लक्ष हैं उन लक्षों को प्राप्त करने में आप सब का बहुत बड़ा योगदान होगा आप सब को बहुत बहुत शुब कामना है धर्नेबाद खुब खुब भाभार अपना गुजरात ना गर्व समान विनम्र, धीर खंतिला एवा औ साधारान नेता गतिशिल औने उद्यमशिल गुजरात ना प्रणेता माननीय मुख्य मंत्री श्री विजय भाई रुपाणी ने प्रासंगीक उद्बदन मांटे आमंत्रित करिये छे तालियों ना जोरदार गडगडाट साथे आपने आपना माननीय मुख्य मंत्री श्रीनों स्वागत करेशू स्वाणों विशार संक्यामा उपस्तीत मारा वाला खेडूत भायों ने भेनों सो प्रथम तो आजे आ नौमा एगरी एस्या प्रदसन ए आत्ति खुलूमुक्वाम आईवू छे गुजरातना खेडूतो एनों खुब लाब लेसे तेभी सद्धा साथे खुब खुब अभिनेंदन अने सुब कामनाओ पाटवू छू आ प्रदसन एगरी कल्चार अटले के खेती अने पसुपालन इनी आखी एक टेक्नोलोजी आधारित एक वेल्यू चैन ए आ प्रदसन मां उभी करवा मावी छे एगरी कल्चार अपना कल्चार नो भाग छे आपनी संस्कृती आपनी विरासत आपनी प्राचिन प्रणाली का एमाद कुरुशी एने रुशी तुल्य गनवा माईवू छे अने एटले प्रकृती साथे जोडीने आ खेती ए इस्वरी कारिया छे अने खेती द्वारा आपने अनेक जीवों ना पालन पोशन अने तमाम जीवों माँ आपने जीवती सीवनी कल्बना व्यक्ती समस्ती साथे जोडा आई करनके खेती प्रकृतिक साथे समन्ती चेटले व्यक्ती ती समस्ती अने आतमा थी प्रमात्मा नी जी आपनी कल्बना छे ए खेती ना खेक्त्रमा आपने एने केंद्रस्थाने राकी अने आपने आगर वध्वा मागी ची नटलेज छोड मा रन छोड आपने एना दर्सन करि ये ची है आपनि पनाली का चे आपने एक मान्याता चे आपनी संस्क्रूती चे अने एने उजादर करवी एक जगतनो तात खेडूत एक वास्ताव मा जगतनो तात बने करणों लोकों ना पेट भरनारो आ अ किसान एना बावड़ाओं मा जोरावे अने दुन्या नी भुख ब बने इतला माटे राज्य सरकार अने केंद्र सरकार प्रहत्न करी रहें छे अ सवाल छे के आदरन्य मेरेंद्र भाए अहें मुख्यमंत्री अता त्यारे अने क्योज नाओ बनाएवी अने हवे देशना वड़ा प्रधान बहिना छे त्यारे समगर देशना खेडूतों नी चिंता करीने एमने पेला प्रवचन मा किदूतू के मारी सरकार एक खेडूतों नी सरकार छे मारी सरकार गामलाओनी सरकार असे मारी सरकार गरी, पिडी, सोसीत, वंजीतोंनी सरकार बंचे अने एकला माटे खेडूत, गामलू एने ध्यानमा राखी ने सरकार अगण वदी नीचे खेडूतने जोईसू तो खेडूतने समय सर सारू बियारन मले बियारन मेडा पची समय सर यहने पाणी अने विजडी मले ओजारो सारा ओई टेकनोलोजी यहने पासे व्यवस्ती तो ओई जडब थी एक खेतर मां काम करी सके त्यार पची खेडूत ने जे पाक पाके छे है एना पूर्ता भाव मले एकला माटे नी व्यवस्ता बने अने कदात खुद्रत रुठी ओई ने पाक निस्पडगी ओई तो पाक विमो मले पसल विमा योजना अने एना द्वारा इने पूर्तू रक्षन मले अने त्यार पची एक पाक पाके लोचे न पूर्तो भाव एनी मिनत मुझब मले त्यारे खेडूत सुखी बने अने एस अंदर बे चला पाँच साथ वरसमा अपने अनेक पगलाओ अपने उठाई वाचे मुझरातनी वाद करिये तो नरेंद्र भाए सौनी योजना सुजलाम सुफलाम योजना हर हाथ को काम हर खेड को पानी ए भावनाने ध्यानमाराखी ने नर्मदाना पानी सवरास्टने कच्छने उत्तर गुझरातना छेवालाना गामला सुधी पोचालवानों अप्यान इमने उपाईडू अने मने आनन्दे बातनों छे कि आवर से मेग राजानी खुब गुरुपा थेईचे अपना बदा जला से योँ भराई गया चे अने नर्मदा डेम जे छेला सित्तेर वरस्ती आपनी एक सपनू हतू संगर्स करता करता ए नर्मदा डेम ने आपने काम पुरू करी सेका अने पेली वखत आवर से आखो डेम भरावानों छे अत्यारे एक सो सारी पांतरी स मिटर पोची गयों छे एक सो आड़तरी से ए डेम भराई जासे पांच फाइव मिलियन एकर फीट पानी आटलू बदू पानी पेली वखत गुजरात नी धर्ती उपर मा नर्मदानू अपने आसिवाद आपतू नर्मदे शर्वदे ए प्रकार नू पानी अपने प्राप्त थासे पंदर दिवस मा डेम भराई जासे अने ए डेम नू पानी खेड़ू तो ना खेतर ने हरियाडा करवा माते खेड़ू त एक वार ने बैवार ने चलाशनवर पाक लने आने ए प्रकार नी व्यवस्था बने आने एकला माते आपानी उप्योगी बनवाननू जे आने ए पानी प्वचाला Wes माम नर्मदान ने रनू काम आपने पुरू कदिदू छे सुजलाम सुफ्राम अंतर गात उत्तर गुजात ना साड़ा 400 थी भदू तड़ाओ आपने जोडी दिदाच कछनो टपल डेम आजे नर्मदाना पानी थी ओरपलो आजे सवार रेतियो छे छे शाड़ा 600 किलोमिटर आपने कछना टपल डेम मां पोचाईडू छे तच ओई अने सवराष्णा 115 डेम आजे 56 डेम सवराष्णा नर्मदाना पानी थी भराई रिया छे भादर, सेत्रुन जे रंजी सागर, उन्ड, मच्छू आजे पानी पोचिगिऊ छे आजे पानी पोचिगिऊ छे विरोदकर ना रहोंनी हवा निकली गई छे अने पानी वास्षाव मात्यां पोचाईड उच्छा अपने जो आनो होत व्यवस्था तो कदाच सवराश्ट ने हिजरत करवी पड़त छला बे वरस अपना उच्छा वरसाद ने काने अपने घनव संगर्श करवो पेड़ो तो अने नर्वदानी देन अने नरेंद्र भाईनी दुरंदेसी अने एक सरकार्न मकम निर्दार के आ प्रकार्नी योजनाओने पुरी करीने एक पन घाम पीवाना पानी सीचाईना पानी दुकाले भुदकाल बने इनो अभावना रे इनो माते नी व्यवस्थाव करीशे अटले म मैं कि दू एम खेड़ू तने पानी जोई अने नियमी समय सर लाइट जोई है लंगड़ी विजड़ी आ सब्द प्रयोग अगावनी सरकार मा थे हो तो लंगड़ी विजड़ी पर तो समझाईन्या विजड़ी काई थोड़ी लंगड़ी होई पर पची खबर पढ़ी के करती नोही विजड़ी अने लंगड़ी विजड़ी माती जोती ग्राम द्वारा आपने आजे सारा मां सारी विजड़ी अने आवर से आपने मिर्धार कही रोचे के एकपन खेडूत नी मागड़ी के खेतर मां वीज कनेक्शन जोई ची आ वरस मां एकपन खेडूत बाकी न अने सुर्य सकती योजना अंतरगत गुज्रात ए सुर्य गुज्रात तरीक आगरवद्वा मागेज रिन्योबल एनर्जी सोलार एनर्जी खेड़ूत पते पता ना खेतर मा विजड़ी उत्पन करे पता ने वापरी भी वेटली वापरे वदारानी विजड़ी सरकार खरीज स तोinator अनेमा सोलार विजड़ी नोपन विचार राज्जी सरकार खरीजी खेड़ूत बज़ड़ी उत्पन करता आए धान तो आट पते माज्री उत्पन करता वद्वाए धृंवर्जी तो थाए तो इस्थाओं सरकार आगरवदी रिया आमने अगावना परकार्वचनों मा के वामाईवू चला त्रान वरसम अमारी सरकारे नव हजार थी वदू करोड ना करचे खेडू तो नू धान खरीदीने खेडू तो ने टेकाना भावती हजार रूपिय मगफडी पहली बार खरीदानी चे और आवर से ढगला बन धवानी चे अने सरकार खेडू तो चिंता न करे सरकार छेलो दानों पन हजार रूपिया सुधी खरीच से अने सरकार अमारा बंडारों खुला मुकी ने सरकार आखरीदवानी चे खेडू तो नी मेनत एडे ना जाई एनी चिंता सरकार करी रेचे पची ये कपास होई के मगफडी होई कोई पढवस्तू होई पची एदाण होई के पची राइडो होई सरकार बेठी छे अने खेडूतों नी मेनत एड़े ना जाए एनी चिंता सरकार करी दे छे साथे साथे बायो बेनो हिमपूर सबसिडी अने जेरी ते किसान सन्मान नी दी योजना अंतरगत दरे खेडूतना खाता मा सीधा पैसा पोचे वचमाथी पैसा वया आना जाए राजी उगांधी केता के उन रूप्यों मोखलू चू पंदर पैसा खवाई आई पंदर पैसा पोचे छे 85 पैसा खवाई आई शे अने नरेंद्र पैएं केछे के रूप्यों मोखलू चू आखे आखो रूप्यों खेडूतना खाता मा पोचे गरीबो ना खाता मा पोचे एभी व्यवस्ता आदनी या नरेंद्र पैसा करी चे चारे भायों बेनो आपने आउनारादी उसो मां गुजरात एह में साल लीड लिदी छे खेड़ू तो एपन माइंसेट बदल वुपर से आपने धोरिया पदती बंद करी ने ड्रीप इरिगेशन बदा खेड़ू तो करे राजे सरकार सित्ते टका सबस्विडिया पेच दर एक नाखेटर माँ धोरिया बन था आई अने ड्रीप इरिगेशन चालू था आई एमाटे खेड़ू तो आगर आवे साथे साथे टेकनोलोजी नो उप्योग थी बदा खेड़ू साथे मरी ने एक कॉर्परेट कल्चर ने डिवलप करी ने बदा खेतर माँ टेक्टर नी जरूर न थी पांस साथ दस खेड़ू तो भेगा थे ने एक टेक्टर नो उप्योग करी सके अने आपने साधनो नो उप्योग पन ए रिते पुर्तो करी ने आपने आगर बदिये एवी जरी ते जेविक खेती, जीरो बजेटिंग खेती, प्रक्रुतिक खेती, और्गेनिक खेती हवे एनो समय सरू थे योज अने भाव पड़े ने डबल नहीं, पांच गणा भाव मलेच कारण के लोको कैंसर थी बी गिया चे केंसर ना दर्दियो वधी गया चे, और्गेनिक खेती, और्गेनिक खेती मा उगेलू धान यह पांच गणा भाव आपवा लोकों तयार चे, त्यारे गुजरात नो खेडूत, यह मा अगल वधी ने जो बात कर से, तो खेडूत नो पन हित चे, लोकों नो पन हित चे, और्गेनिक प्रक्रुतिने बचावी ने, आपने सवनो साथ, सवनो विकास, यह मंत्र ने करवा माटे आगल आविशू, एवी जिरिते बायो बेनो, हवे एक्सपार्ट ओर्येंटेड विचार करवा पर से, आपने वर्सों सुधी धान उगाईडू, धान ना बंडारो भराएलाच, पच्छी आपने हम कई भाव मरता ना थी, डूगडी रस्ता उपर नाखे देव भडा दी, कया साथ बजी ना एक्सपोर्ट थे ही सके, और ले खेती माँ पन अमुक भाग, ए दिशामा राखी ने आगल वदिये, उँ बनास काटाना खेडूतने दन्यवादा पूचू, कि दारम नी खेती एवडी मोटी कही रीचे, कछना लोको ए खारेक नी खेती माथी आपने बार मोकल सू, तोज खेडूत पैसा नी बडले डोलर कमातो थाए नरेंद्रभाईनू सपनू छे, कि गुजरात ना खेतर माँ डोलर हूगे, और डोलर कमातो थाए, त्यारे साचा अर्थ माँ आपने विकास नी दिशामा अगर वदी सकी सू, तो वह यह क्या नवमू एगरी एस्या, एक एग्जीबिशन इना खेडूत साइंटिफिकली टेक्नोलोजी इंदस्टि थी विचार करी ने, आउना राद दिशो मा नवी पेढी, एक खेती मा रस लती थाई, एकला माटे पोते आना लाब लेई, अने आपने आपनों माइंड सेट नवीन पर्वके लिए नवीन प्राण चाहिए, जे रिते नवाव उस्सा साथे अपने सव खेती मा अगर वदीशू, एज अपिक्सा, सवनों आभार, सवने धन्यवाद खुब-खुब वाभार, माननिय मुख्यमंत्री श्री, आपना साशन मा गुजराते विकास पत भर हरन फार भड़ी छे, आपनों सूर्य आज रिते चमक्त रहे, अने तेना प्रकाश मा गुजरात आज रिते विकास शिल रहे तेवी प्राथना सर्वे महमारोंने पोतानी बै मिनीट फालव आविननती, भारतनी जिवादोरी समान, खेडूतोंनी आज इवी का टेक्नोनोजनी मदद थी, सरकारी योजना नी मदद थी, डबल करवाना उदेश थी, आकार पामेल एगरी एशिया अने डेरी एशिया तरफ थी, गुजरात सरकार नो सो प्रथा मम्या भार मानिये जिये, जेमने हम्मेशा नवी पहलने आवकारी साथ सहकार अने प्रोच्चाहन आपिया जे माननिय मुख्य मंतरी शिविजय भाय रुपानी जी, क्रुशी अने खेडूत कलियान मंतरी शिञ्डरासी तोमर जी अने सर्वे मंचस्थ महानो भावनु, पोतानो कीमती समय फाड़ावा बदल खुकु वाबार माननिया प्रदानमंत्री श्री नरेंद्र मोधिना स्वपन सबका साथ सबका विकास जाने साचु ठर्यू होय तेम गुजरात कोपरेटिव मिल्क मार्केटिंग फैडरेशन गुजरात प्रोग्रेसिव डेरी फार्मर्स असोसियेशन अमुल